हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे इस नए वीडियो में। दोस्तों, हम बात करेंगे इस वीडियो में फिल्म Jawan के बारे में। जी हाँ दोस्तों, Jawan Movie Shah Rukh Khan की जब से रिलीज हुई है तब से सिनेमा घरों में एक से बढ़कर एक रिकॉर्ड तोड़ते चली जा रही है। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों इसकी कहानी इतनी अच्छी है कि हर किसी को पसंद आ रही है। लेकिन धीरे धीरे जैसे ही दोस्तों यह समय बीतता जा रहा है, इसके खिलाफ में कुछ लोग भी बोलना शुरू कर दिए हैं। जब भी कोई मूवी रिलीज होती है, दो तरह के प्रतिक्रियाएं हमेशा सामने आती हैं, या तो फिल्म को लोग सपोर्ट करते हैं या तो बायकॉट करते हैं। लेकिन दोस्तों, Shahrukh Khan के मैटर में हमेशा से यही होता रहा है कि अपने देश में ज़्यादातर लोग बायकॉट ही करते हैं। लेकिन दोस्तों, Shahrukh Khan की फ़ैन फॉलोइंग इतनी ज़्यादा है अपने देश में ही नहीं बल्कि विदेशों में भी कि इनकी मूवी जो है कि हमेशा हिट ही साबित होती है। लेकिन दोस्तों, जब से Jawan movie रिलीज हुई है, Shahrukh Khan की अब तक की सबसे सुपर डुपर हिट फिल्म साबित हो रही है। जी हाँ दोस्तों, कमाई की बात करें चाहे स्टोरी की बात करें, एक से बढ़कर एक दमदार से दमदार रोल हर कोई इसमें निभाया है। जी हाँ दोस्तों, लोग इस फिल्म को एंटी बीजेपी फिल्म बता रहे हैं। जी हाँ दोस्तों, लोग अक्सर सुनने में आ रहा है कि Shahrukh Khan ये मूवी सिर्फ और सिर्फ बनाए हैं बीजेपी के एंटी में। तो दोस्तों, कहा जाए मूवी अगर आप देखेंगे तो यही कहेंगे कि जो इस समय सरकार है, जो सत्ता में है, उसको विरोध में ही बनाया गया है। लेकिन दोस्तों, यह मूवी उस हर सत्ता, हर सरकार के विरोध में बनाया गया है जो घोटाले करती है, भ्रष्टाचार फैलाती है, जो सही काम को सही तरीके से नहीं करती है। दोस्तों, ऐसी फिल्में तो हमेशा बननी भी चाहिए जिससे कि समाज में जागरूकता फैले, लोग जागरूक हों और अपने अपने महत्व को पहचानें और अपने अपने कर्तव्यों को पहचानें। इस तरह से सरकार भी अपनी कर्तव्यों को पहचाने और जनता के लिए कुछ करे। दोस्तों, इस मूवी का बायकॉट बायकॉट करने का कोई मतलब तो है भी नहीं, लेकिन दोस्तों अब धीरे धीरे पब्लिक में भी इसका बायकॉट शुरू हो गया है। दोस्तों, कुछ लोग ऐसे हैं जो बिल्कुल कट्टर विरोधी हैं Shahrukh Khan के, वो तो दोस्तों हमेशा ही उनका विरोध करेंगे ही, चाहे मूवी कितनी भी अच्छी क्यों न बन जाए। लेकिन दोस्तों, अब कुछ लोग इसको अंदाज़ा इसका लगाया जा लगा रहे हैं gadar 2 से। दोस्तों, अभी gadar 2 जल्दी ही Sunny Deol की मूवी रिलीज हुई है, तो कहीं ना कहीं उससे भी लोग तुलना कर रहे हैं कि ये मूवी हिट है कि फ्लॉप है। तो दोस्तों, ज़्यादातर लोग इसको gadar 2 से भी सुपर डुपर हिट बता रहे हैं। तो वहीं दोस्तों, जो लोग Shahrukh Khan के विरोध में खड़े हैं वो लोग अपना गुड़ा गणित लगा करके इसको अभी तक फ्लॉप बता रहे हैं, क्योंकि दोस्तों कहा जा रहा है कि Sunny Deol की जो मूवी gadar 2 आई थी वो मात्र 60 करोड़ में ही बनी थी और 500 करोड़ की कमाई की थी। और दोस्तों वहीं पे देखा जाए तो jawan movie 300 करोड़ की लागत बजट में बनी हुई है और अभी उसके हिसाब से कम से कम 2500 करोड़ रुपए कमाएगी, तब gadar 2 के बराबर में आएगी। तो दोस्तों, लॉजिकली ये भी कहा जा सकता है कि कम से कम बजट में बनी फिल्म अगर इतना कमाती है तो सुपर डुपर तो हिट है ही, लेकिन Shahrukh Khan की उसकी तुलना में कहा जाए तो अभी उतनी कमाई नहीं कर पाई है। लेकिन दोस्तों उम्मीद है कि कहीं उससे भी ज़्यादा कमाई करेगी और उससे भी सुपर डुपर हिट साबित होगी। दोस्तों gadar 2 को हिट तो होना ही था, क्योंकि दोस्तों दर्शकों को सालों से इंतज़ार था, पहले से ही इंतज़ार था, बेसब्री से लोग इंतज़ार कर रहे थे, इसलिए gadar 2 को तो देखना ही देखना था, चाहे उसमें स्टोरी कुछ हो या ना हो। दोस्तों वही हाल था gadar 2 का, क्योंकि दोस्तों देखा जाए तो gadar 2 में कोई खास स्टोरी तो है नहीं, लेकिन वहीं बात की जाए Jawan की तो दोस्तों रिलीज के दिन से पहले Jawan को कोई नहीं जानता था। Jawan movie जब रिलीज हुई उसके बाद ही लोग jawan movie को जाने पहचाने और लोग देखें। दोस्तों जहाँ तक Jawan को कोई जानता भी नहीं था, लेकिन दोस्तों सुपर डुपर इसलिए हिट हुई जब पहले दिन दर्शक देख करके आए, उसकी स्टोरी जो थी इतनी दमदार लगी, इतना लोगों को जच गया कि इतनी भीड़ हो गई और मामला सोशल मीडिया में इतना तेज़ी से फैला कि इसकी कहानी इतनी ज़बरदस्त है, हर किसी को देखना चाहिए। और जैसे जैसे लोग देखते गए और भी भीड़ उमड़ती गई, उसकी कहानी और भी पसंद लोगों को आती गई। इसलिए दोस्तों jawan movie देखा जाए तो gadar 2 से भी सुपर डुपर हिट साबित होने वाली है। दोस्तों अगर आप Shahrukh Khan के फ़ैन हैं तो इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिए और हमारे चैनल पर अगर आप नए हों तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।